पार्ट टोटल सेवन ओडीआईज खेले गए हैं आजकल पुणे के मैदान में और सेवन ओडीआईज में 305 हाईएस्ट स्कोर है यहाँ। सो अगर हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो उसके लिहाज से तो ये बहुत ही भाई साहब एकदम से कोई एंटी क्लाइमेक्स हुआ। लेकिन एंटी क्लाइमेक्स भाई साहब हुआ क्यों? क्योंकि because of India's gun bowling and gun fielding.
लेकिन बुमराह इज बुमराह, तो बुमराह ने फिर पिन पॉइंट यॉर्कर पे बोल्ड किया, एक्सीलेंट यॉर्कर, और उसके बावजूद भी कि आखिरी गेंद पे छक्का लगा, फिर भी देखिए कि बुमराह ने दस ओवरों में इक्यालीस रन दिए हैं, दो विकेटें भी लेके गया।
केएल राहुल को आज के बाद किसी ने खबरदार है जो बदतमीजी करके बोला कि वो पार्ट टाइम विकेट कीपर है। केएल राहुल एक फ्रंट लाइन गिलक्रिस्ट है, न्यू फाउंड गिलक्रिस्ट है। आज जो उसने कैच पकड़ा है, आज उसने बड़े बड़े विकेट कीपर्स को पीछे छोड़ दिया है।
और अभी ये इंजरी से वापस आए हुए इसको कोई बहुत ज्यादा अरसा नहीं हुआ, तो नाइटमेयर है for the any batting team, बहुत बेहतरीन। साथ में कुलदीप, आगाज उसी ने किया।
ये बांग्लादेश है, ये कौन है अब्दुल्ला भाई? ये बांग्लादेश है।
बांग्लादेश।
Bangladesh play well than Pakistan.
मेरा फिर भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था थोड़ा ज़्यादा करते हैं।
अब्दुल्ला भाई जो भी है, हमने तो ये भी नहीं, हमने दो सौ नहीं किया था, उन्होंने देखे।
हाँ।
So what an amazing body language by entire team India. Rohit Sharma बाबू क्या ही कप्तान बन रहा है, क्या ही कप्तान बन के ये सामने आया है। जिस आदमी ने अपनी टीम को बोला कि हम इंटेंट वाली क्रिकेट खेलेंगे, वो इंटेंट से खुद लीड कर रहा है।
इंडिया ने बहुत सुपर किस्म की बॉलिंग की है। अगर बात करें जिस तरह का स्टार्ट लिया था तमसीद, या एक तो देखे ना बांग्लादेश का ये ये लड़के हैं, पावर प्ले के अंदर उसे छक्के मारे और हमें देखे पावर प्ले के अंदर उसे छक्का नहीं लगा।
नहीं बॉलिंग भी की है उसके बिल्कुल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का Hindustan Special के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज जिस तरीके से भारत की गेंदबाजी और बल्लेबाजी रही है उसके उसको देखकर pakistani media जो है वो पूरी तरीके से जो इंडियन टीम है उसकी फ़ैन हो चुकी है। दोस्तों जिस तरीके से वर्ल्ड कप में भारत ने आगाज़ किया है, ऐसा लगता है कि भारतीय टीम को भारत में हराना जो है वो नामुमकिन है, चाहे वो कोई भी टीम हो। दोस्तों आज बांग्लादेश के खिलाफ जिस तरीके से शुरू में जो विकेट्स हैं वो लगभग दस ओवर में नहीं मिले थे, लेकिन उसके बाद इंडियन बॉलरों ने दिखाया कि कैसे कमबैक किया जाता है और लगातार जो है वो विकेट गिरते गए, जिसकी वजह से जो बांग्लादेश की टीम है वो प्रेशर में आई और दो सौ छप्पन रन ही बना पाई। दोस्तों उसके बाद जब इंडियन टीम खेल रही है तो आपको पता होगा कि रोहित शर्मा जो है वो एक बार फिर से निराश हुए, क्योंकि जिस तरीके से हिट कर रहे थे, जिस तरीके से छक्के लगा रहे थे, ऐसा लग रहा था कि आज उनका शतक जो है वो मतलब एकदम उन वो जो है वो शतक लगा देंगे। दोस्तों अड़तालीस रन पे वो आउट हुए और वो जो है वो पुल मारने में आउट हुए। दोस्तों जो सबसे बड़ी उनकी स्ट्रेंथ है उसी पे वो आउट हो गए और इसीलिए काफ़ी ज़्यादा निराश थे। लेकिन उसके बाद भारतीय टीम ने दिखाया कि कि शुरू में अगर बल्लेबाजी जो है वो अगर नहीं भी होती है, हालांकि इस मैच में तो बहुत अच्छी रही है, नहीं भी होती है, अगर जो ऊपर के बैट्समैन उनसे अच्छे रन नहीं भी मिलते हैं तो फिर हम कैसे जो है वो मैच को जीतेंगे। दोस्तों रोहित जो Virat Kohli है वो भी बहुत अच्छे अंदाज में जो बैटिंग है वो कर रहे हैं। हालांकि आज जो Virat Kohli उन्होंने गेंदबाजी भी की, आपको पता होगा तीन बॉल में उन्होंने दो रन दिए। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आज का जो पूरा मैच है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा, चाहे वो बॉलिंग की बात की जाए या फिर बैटिंग की बात की जाए। तो चलिए वीडियो में चलते हैं और देखते हैं pakistani media भारत की गेंदबाजी के ऊपर क्या बात कर रहा है।
बड़ी अच्छी की है इंडिया ने, इसके बावजूद कि एक आपका पूरा बॉलर जो कि पांड्या है, आपको पता है कि वो अपने पहली ओवर में तीसरी गेंद, तीन गेंदें करवाई थी अभी, तो स्ट्रेट ड्राइव तंजीद ने खेली जो कि ओपनर, ओपनिंग बैट्समैन है, तो वो सीधी जो गेंद गई है, ही try to stop the ball with his foot, वो रीच से थोड़ा बाहर था, अब वो एंकल कुछ ट्विस्ट हुआ है तो अब वो गया ओवर सिटी स्कैन के लिए, तो उसके बावजूद कि उसने बॉलिंग नहीं की, बाकी तीन गेंदें वो फिर Virat Kohli ने करवाई हैं, तो वो एक ओवर पूरा हुआ है। नौ ओवर ठाकुर के और बाकी चार बॉलर्स ने फिर अपने दस दस ओवर जो है वो कोटा पूरा किया। तो इसके बावजूद भी कि एक पूरा बॉलर जो है वो इंडिया का जाहिर है कि इस मैच में बॉलिंग नहीं कर पाया और इंडिया ने रिकवरी बड़ी अच्छी की है। रन अ बॉल पे खेल रहे थे नब्बे तिरानवे रन पे जो पहली विकेट गिरी है तो almost they were playing at run a ball, वहां से फिर बेहतरीन रिकवरी हुई है और एक के बाद एक, एक के बाद एक विकेटें गिरी हैं और बीच बीच में थोड़ी सी गटसी इनिंग्स आई जरूर है मुशफिकुर रहीम और एंड पे महमूदुल्लाह, और जिसकी बदौलत ये दो सौ छप्पन करने में कामयाब हो गए। आखिरी गेंद पे भी लेंथ गड़बड़ की और वो फिर टेल एंडर तो ज़ाहिर है बल्ला ही घुमाते हैं, लग गया तो लग गया, तो वो लग गया छक्का, जिसकी वजह से दो सौ छप्पन रन बोर्ड पे डाल दिए बांग्लादेश ने। Bowling excellent, look at Bumrah, और एंड के आपने देखा महमूदुल्लाह, हालांकि उसको भी छक्का मारा, वो क्या कहते हैं सिराज को सेकंड लास्ट ओवर में, लेकिन बुमराह इज बुमराह। तो बुमराह ने फिर पिन पॉइंट यॉर्कर पे बोल्ड किया, एक्सीलेंट यॉर्कर, और उसके बावजूद भी क्या आखिरी गेंद पे छक्का लगा है, फिर भी देखिए कि बुमराह ने दस ओवरों में इक्यालीस रन दिए हैं, दो विकेटें भी लेके गया। और आप समझे कि वो आखिरी गेंद वाला बस वो फ्लूके में लग गया छक्का, वरना साढ़े तीन चार, साढ़े तीन चार रन दे रहा है और विकेटें भी लेके जा रहा है। और अभी ये इंजरी से वापस आए हुए इसको कोई बहुत ज्यादा अरसा नहीं हुआ, तो नाइटमेयर है for the any batting team, बहुत बेहतरीन। साथ में कुलदीप, आगाज उसी ने किया। यही बात जो हम बार बार जिसका जिक्र करते हैं कि स्पिनर्स का काम होता है विकेट्स लेके दे और ब्रेक थ्रू दे। आज अगर ऊपर से इंडिया विकेट नहीं ले पाया, मतलब ओपनिंग स्पेल में,
इसमें <coughs> पुणे का मैदान, पुणे की पिच लग तो ऐसी टपाटप पिच रही है कि ये तो भाई साहब फुल बेल्टर है, लेकिन जिस तरह शुरुआत की बांग्लादेश ने, अनलकी रहा इंडिया के लिए कि तंजीद बहुत जल्दी इनकी विकेट मिल जाती, लेकिन इंडिया ने शुरू में उसको कॉल आउट ही नहीं किया, एलबीडब्ल्यू की अपील ही नहीं की, तो बच गए। बड़ी जबरदस्त उन्होंने पचास लगाई, बड़ा जबरदस्त आगाज था बांग्लादेश का। पहले चार ओवर में छह रन, फिर शुरू के पहले दस ओवर के अंदर सिक्सटी थ्री रन, बीस ओवर के अंदर फिर एक बड़ा डिसेंट सिचुएशन तक बांग्लादेश एक सौ दस रन दो विकेटों के नुकसान पे पहुंची हुई थी। तीस ओवर के ऊपर hundred forty three for four, लग रहा था यार 143 बना लिया, अगले 20 ओवर लोड अप होने वाले हैं, अगले 20 ओवर में टीम अपने आप को बैकअप करेगी, मतलब यहाँ साढ़े छह, सात, साढ़े सात बेल्टर ऑफ अ विकेट है, जरूर यहाँ 300 की तरफ जाएगी, 150 शुरू, 140 शुरू में आ गए, 160 तो आखिर में बनाए, 300 तो लेके जाए। पार्ट टोटल 7 ओडीआईज खेले गए हैं आजकल पुणे के मैदान में, और 7 ओडीआईज में 305 हाईएस्ट स्कोर है यहाँ। सो अगर हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो उसके लिहाज से तो ये बहुत ही भाई साहब एकदम से कोई एंटी क्लाइमेक्स हुआ। लेकिन एंटी क्लाइमेक्स भाई साहब हुआ क्यों? क्योंकि because of India's gun bowling and gun fielding. KL Rahul को आज के बाद किसी ने खबरदार है जो बदतमीजी करके बोला कि वो पार्ट टाइम विकेट कीपर है। केएल राहुल एक फ्रंट लाइन गिलक्रिस्ट है, न्यू फाउंड गिलक्रिस्ट है। आज जो उसने कैच पकड़ा है, आज उसने बड़े बड़े विकेट कीपर्स को पीछे छोड़ दिया है। अब बिल्कुल भी किसी की तरफ से बदतमीजी नहीं चाहिए, चाहे बैटिंग हो चाहे फील्डिंग हो। केएल राहुल ने बता दिया भाई साहब I am back with all that spirit कि मैं आप लोग को हर मैच के अंदर हैरान करूंगा, कभी अपनी बैटिंग से, कभी अपने छक्कों से, कभी अपने चौकों से, कभी अपनी रेजिस्टेंस से। और
तो दोस्तों जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा कि जो पाकिस्तान की मीडिया है वो काफ़ी ज़्यादा इस बात पे डिबेट कर रही है कि जो भारत की बल्लेबाजी और जो बल-, गेंदबाज, गेंदबाजी वो दोनों इतना ज़्यादा अच्छा कैसे है। दोस्तों ये तो भारत के लिए एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वर्ल्ड कप रहने वाला है, क्योंकि ये वर्ल्ड कप जो है वो भारत में हो रहा है। और दोस्तों भारतीय फैंस भी चाहेंगे कि भारतीय जो भारतीय टीम है वो 2023 का जो वर्ल्ड कप है वो उसको उठाए, क्योंकि अभी एशिया कप जो है वो भारत जीत के जो है वो वापस वर्ल्ड कप में आई हुई है। और वर्ल्ड कप में जिस तरीके से रोहित शर्मा की जो बैटिंग है उसमें कॉन्फिडेंस देखने को मिल रहा है, उससे ऐसा लगता है कि पूरी जो टीम है वो हमारी अच्छी बन गई है, चाहे गेंदबाजी की बात की जाए, चाहे वो फील्डिंग की बात की जाए या फिर बल्लेबाजी की बात की जाए। दोस्तों जैसा कि आपको भी पता होगा कि जिस तरीके से आज हमारी फील्डिंग भी रही है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रही है। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जो फील्ड जो हमारी फील्डर्स हैं उन्होंने रन बचाए हैं, जो कि जो कि काफ़ी ना कभी ना कभी जो है उनको जो बांग्लादेश के जो बैट्समैन थे उनको प्रेशर में भी लाया। दोस्तों आज वैसे तो जो रोहित शर्मा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे थे, हालांकि वो जो है वो जितना रन बनाना चाहते थे वो बना नहीं पाए। वो काफ़ी ड्रेसिंग रूम में सैड लग रहे थे, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था क्योंकि बल्ले पे जिस तरीके से जो है वो बल्ले पे जिस तरीके से गेंद आ रहा था उनको लग रहा था कि वो जो है शतक मार के जाएंगे। और रोहित शर्मा ने पहले भी कह, कह रखा है कि अगर मैं जो है वो मतलब 10 20 30 बॉल खेल गया, फिर उसके बाद अगर मैं आउट होता हूँ तो अपनी गलती की वजह से होता है। और आज ऐसा लग भी रहा था कि जो रोहित शर्मा है वो ये बात मान रहे थे कि वो अपनी गलती की वजह से ही आउट हुए हैं। तो दोस्तों बस आज के वीडियो में इतना ही। I think आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, हमारे चैनल Hindustan Special को सब्सक्राइब कर लें।